Hello friends, this is Aradhya Piyali. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे आप mirror effect या twin effect क्रिएट कर सकते हो इन Openshot Video Editor में। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप एक वीडियो को इंपोर्ट कर ले, जैसे कि मैंने कर लिया है। आइए इसे टाइमलाइन पे ले आते हैं। मैं इस वीडियो को लोअर वाले ट्रैक में रख रही हूँ और इसी वीडियो को ही मैं अपर वाले ट्रैक में भी ऐड कर रही हूँ। कर्सर को ऊपर वाले ट्रैक के स्टार्टिंग पॉइंट में रखें, फिर उसे जाए प्रॉपर्टीज़ पर, स्क्रॉल करके वहाँ आए जहाँ पे स्केल एक्स है। स्केल एक्स में अभी की जो वैल्यू है वो है 1.00। आप इस वैल्यू को मैनुअली माइनस पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो कर ले। फ्रेंड्स, आपने देखा जो ये वीडियो है वो फ्लिप हो गया है। मैं इस वीडियो को, इस ऊपर वाले वीडियो को मैं थोड़ा अगर पीछे ले जाकर आपको दिखाऊं तो ये देखिए, ये वीडियो, ये जो लोअर वाले ट्रैक में जो वीडियो है उस वीडियो में ये जो गर्ल है वो फ्रॉम लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की तरफ जा रही है, लेकिन अभी हमारे वीडियो में फ्लिप होने के बाद वो राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जा रही है। तो आपने देखा स्केल एक्स में वैल्यू चेंज करते साथ ही ये वीडियो फ्लिप हो गया है। अब हमें इस फर्स्ट वीडियो को क्रॉप करना है, तो हम जाएंगे क्रॉप विड्थ पर और इसकी वैल्यू को जो कि अभी है 1.00, इसको हम मैन्युअली 0.50 कर देंगे। फ्रेंड्स, हमने मिरर इमेज तो क्रिएट कर लिया है, लेकिन जो लेफ़्ट और राइट वाले वीडियोस आपस में मर्ज हो रहे हैं और हमें मर्ज तो करना नहीं है, तो ये जो लेफ़्ट वाला जो वीडियो है उसको हमें और थोड़ा सा लेफ़्ट और राइट वाले वीडियो को और थोड़ा सा राइट की तरफ लेके जाना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले जाएंगे जो हमारा जो लोअर वीडियो है उसके लोकेशन एक्स में हम वैल्यू डाल रहे हैं।
Minus zero point one zero. Friends, आपने देखा हमारा जो लेफ़्ट वाला वीडियो था वो थोड़ा पीछे हो गया है, थोड़ा और लेफ़्ट की तरफ आ गया है। हम इस वैल्यू को थोड़ा और इंक्रीज़ करते हैं और इस वीडियो को थोड़ा और लेफ़्ट की तरफ लेके जाते हैं। तो मैं इसको 0.10 की जगह ज़ीरो माइनस ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो कर रही हूँ। ये और थोड़ा पीछे हो गया है। मैं चाहती हूँ और थोड़ा पीछे और करने के लिए, तो मैं इसमें अब वैल्यू डाल रही हूँ 0.40। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अब काफ़ी पीछे हो गया है। उसी तरह मैं ऊपर वाले जो हमारा ट्रैक है उसका जो वैल्यू, उसका जो लोकेशन एक्स की वो वैल्यू है उसको भी मैं चेंज कर रही हूँ। मैं उसमें अब डायरेक्टली, बिकॉज मुझे अभी मालूम पड़ गया है कितना वैल्यू मुझे डालना है, तो मैं यहाँ पे 0.40 वैल्यू डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, ये जो गैप है ये हमारे क्रॉप विड्थ की वजह से है। इस तरीके से फ्रेंड्स, ये देखिए, आप अपने क्रॉप विड्थ को लेफ़्ट या राइट की तरफ ड्रैग करके इस गैप को फिलअप कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने क्रॉप विड्थ को एडजस्ट करके बिल्कुल एकदम मिडिल में लेके आ गई हूँ। फ्रेंड्स, मुझे लगता है हमारा mirror effect अब बिल्कुल सही आ गया है। मैं एक बार आपको वीडियो प्ले करके दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना परफेक्ट मिरर इमेज बना है। मिरर या आप Twin Effect भी बोल सकते हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है दो ट्विंस एक दूसरे की तरफ चल के आगे जा रही हैं। फ्रेंड्स, मैं एक बार इस वीडियो को आपको एक्सपोर्ट करने के बाद दिखाना चाहती हूँ, तो चलिए एक बार हम इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक stay healthy and safe. Thank you.